इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे फैन कोड ECST10 के दोस्तों आज के मैच नंबर 3 और दोस्तों मैच नंबर 4 के बारे में। दोस्तों मैच नंबर 3 और दोस्तों मैच नंबर 4 दोस्तों दोनों ही सेम टीम का मैच है, बस दोस्तों आपको टाइम का फ़र्क मिलेगा। फर्स्ट मैच दोस्तों शाम के 5 बजे से स्टार्ट होगा और सेकेंड मैच दोस्तों शाम के 7 बजे से स्टार्ट होगा। इस वीडियो में दोस्तों मैं दोनों मैच के लिए आपको कॉम्बिनेशन बताऊंगा और साथ ही साथ दोस्तों दोनों मैच के लिए आपको प्लेयर स्टैट्स भी जानने को मिलेगा। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको 2-3 ऐसे प्लेयर के बारे में बताया हूं जिनका दोस्तों सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ज़्यादा कम है, 5% से भी कम है। उन्होंने दोस्तों अभी तक एक भी मैच टूर्नामेंट में नहीं खेला है, लेकिन दोस्तों वो प्लेयर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ध्यान से दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर वॉच कीजिएगा। यदि दोस्तों आप स्मॉल लीग खेल रहे हो तो स्मॉल लीग का कॉम्बिनेशन ऑलरेडी मैंने वीडियो में बताया। यदि दोस्तों आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो दोस्तों ग्रैंड लीग का भी कॉम्बिनेशन आपको वीडियो में मिल जाएगा। किस प्लेयर को दोस्तों आपको कब रोटेट करना है ये भी दोस्तों मैंने आपको वीडियो में क्लियर बताया। तो दोस्तों वीडियो को पूरा वॉच जरूर कीजिएगा। वीडियो में दोस्तों आपको कहीं भी कुछ प्रॉब्लम आता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में दोस्तों आप मुझसे पूछ सकते हो। एक बात का दोस्तों ध्यान रखिएगा, इस दोनों मैच से रिलेटेड मेरा जो फाइनल कॉम्बिनेशन होगा वो मैं दोस्तों आपके साथ टेलीग्राम पे प्रोवाइड करूंगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ठीक ना। फाइनल कॉम्बिनेशन दोस्तों मैं वीडियो में बताया हूँ, लेकिन बाई चांस दोस्तों उसमें कोई प्लेयर नहीं खेलता है, या दोस्तों मैंने जो आपको ट्रम्प कार्ड प्लेयर बताए हैं वो यदि दोस्तों खेलते हैं तो फाइनल और अपडेटेड कॉम्बिनेशन मैं फिर से आपके साथ टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा। सभी लोग दोस्तों टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों ज्वाइन कर लीजिए और जो भी मैं फाइनल कॉम्बिनेशन प्रोवाइड करूँ टेलीग्राम पे उसी के साथ दोस्तों आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना और विन करना। और साथ ही साथ दोस्तों अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों एक बार नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले फर्स्ट D10 match का वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिल जाए, मिस मत कीजिएगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों हम लोग AUM और दोस्तों BBL के मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में दोस्तों इस मैच में आपके पास 3 बहुत ही शानदार चॉइस है। तो यदि दोस्तों आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो ध्यान रखना किसी एक चॉइस के साथ बिल्कुल भी मत जाना। दोस्तों आप तीनों प्लेयर को रोटेट जरूर करना। चलिए मैं आपको बताता हूं आप किस तरह से रोटेट कर सकते हो। सबसे पहले दोस्तों आप क्या करो, सबसे पहले तो आप जे मेहतानी को अपने सभी कॉम्बिनेशन में फिक्स कर लो। बहुत ही दोस्तों तगड़ा बैट्समैन है, ध्यान रखिएगा। इनको दोस्तों टीम में रखने का 3 सबसे बड़ा रीजन है। एक तो दोस्तों ये ओपनिंग करते हुए आपको दिख जाएंगे। सेकेंड रीजन दोस्तों ये विकेट कीपिंग करते हैं, आपको विकेट कीपिंग से भी पॉइंट देंगे। और थर्ड रीजन दोस्तों इनका जो रिसेंट परफॉर्मेंस रहा है T20 में दोस्तों आप देख लो डोमेस्टिक में, और साथ ही साथ जो इन्होंने स्टार्टिंग का 2 मैच खेला है इस टूर्नामेंट में, बहुत ही दोस्तों तगड़ा बैटिंग किया है। लास्ट मैच में तो दोस्तों इन्होंने 50 प्लस भी स्कोर किए हैं। तो यदि दोस्तों आप सेफ जाना चाहते हो तो जे मेहतानी को सबसे पहले टीम में रखना।
सेकेंड ऑप्शन के लिए दोस्तों आपको रोटेट करना पड़ेगा, किसी कॉम्बिनेशन में टी शाह को, किसी कॉम्बिनेशन में डी पाटनेकर को। अब आप बोलोगे रोटेट किस ढंग से हम लोग कर सकते हैं, तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे ट्रिक बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। यदि दोस्तों AUM की टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो दोस्तों आप टी शाह को ट्राई कर सकते हो। यदि दोस्तों AUM की टीम फर्स्ट बैटिंग करती है तो दोस्तों आप डी पटनाकर को ट्राई कर सकते हो, क्योंकि जो डी पटनाकर का दोस्तों एवरेज है वो दोस्तों बैटिंग फर्स्ट करते हुए बहुत अच्छा है, लेकिन दोस्तों बैटिंग सेकेंड करते हुए इनका एवरेज थोड़ा सा डाउन है। तो ये ट्रिक का दोस्तों यूज कर सकते हो। राइट now दोस्तों मैं टीसा को अपने टीम में रख रहा हूँ, लेकिन ध्यान रखिएगा डी पटनाकर भी बहुत तगड़ा खिलाड़ी है जो दोस्तों आपको ओपनिंग करता हुआ दिखेगा। स्टार्टिंग का 2 मैच में इन्होंने काफ़ी अच्छा बैटिंग किया था, लास्ट 2 मैच दोस्तों इनका खराब गया है। चलिए अब बात कर ले दोस्तों हम लोग बैटिंग सेक्शन से। तो बैटिंग सेक्शन से दोस्तों आप क्या करो, सबसे पहले नीचे आओ और जी सिंह को दोस्तों अपने सभी कॉम्बिनेशन के लिए फिक्स कर लो। और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आंख बंद कीजिए और दोस्तों 2 पिक आप अपने से किसी भी प्लेयर को चूज कर लो। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूं दोस्तों, आपको जितना भी ऑप्शन मिलेगा ना बैटिंग सेक्शन में दोस्तों सब एक जैसे ही प्लेयर है, कोई भी दोस्तों आपको बैटिंग से 10 से ज़्यादा स्कोर करके नहीं देने वाला है। और सभी प्लेयर का दोस्तों जो बैटिंग पोजीशन है ना बहुत ही नीचे रहता है, कुछ प्लेयर तो दोस्तों बैटिंग ही नहीं करते हैं। तो यही दोस्तों सबसे बड़ा रीजन है। जी सिंह को फिक्स कर लीजिए। और उसके बाद दोस्तों यदि आप 2 चॉइस जानना चाहते हो तो देखो यदि जे मेल खेलते हैं तो मेरे दोस्तों ये सेकेंड चॉइस रहेंगे, क्योंकि दोस्तों ये बॉलिंग एक ओवर करते हैं और साथ ही साथ आपको टॉप 3 में बैटिंग करने हुए दिख जाएंगे। तो यदि दोस्तों AUM की टीम इन्हें खिलाती है तो आप इन्हें जरूर अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। बी सिंह बैटिंग बहुत ज़्यादा नहीं आने वाला है, 7th round दोस्तों ये बैटिंग करने आते हैं, तो ग्रैंड लीग में ट्राई करना ज़्यादा सही रहेंगे। स्मॉल लीग में दोस्तों आप एम पंचाल के साथ जा सकते हो। एम पंचाल को दोस्तों देखो मैं बैटिंग से नहीं बोल रहा हूँ दोस्तों, इनका जो फील्डिंग का मैंने देखा है ये दोस्तों लॉन्ग ऑफ पे रहते हैं और लॉन्ग ऑफ पे दोस्तों सबसे ज़्यादा बॉल T10 में ट्रैवल करता है, ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों कैच सबसे ज़्यादा आने का चांस एम पंचाल के साथ है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। नीचे आइए दोस्तों तो आपको ए कुमार का एक ऑप्शन मिलेगा। ए कुमार दोस्तों एक बहुत ही तगड़ा ओपनर बैट्समैन है। लास्ट ईयर दोस्तों इन्होंने 5 मैच खेला था, 40 रन स्कोर किए थे। अब आप बोलोगे यार 5 मैच खेला मात्र 40 रन स्कोर किया, आप कैसे बोल रहे हो तगड़ा है। दोस्तों यदि आप मैच देखोगे या स्कोर कार्ड ही देखोगे तो आपको मालूम चलेगा ये बंदा दोस्तों 5 मैच में 3 मैच में दोस्तों रन आउट ही हो गया था। तो दोस्तों T10 में लक फैक्टर भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि दोस्तों कोई रन आउट हो जाए तो उसको आप ब्लेम नहीं कर सकते हो। तो that's why दोस्तों ए कुमार पे फोकस जरूर करना, सिलेक्शन परसेंटेज बहुत कम है आपके लिए दोस्तों, डिफरेंशियल ऑप्शन जरूर बनेंगे। तो ये चीज़ मैं आप पे छोड़ता हूँ। नीचे से दोस्तों मैं अभी के लिए बी कल्याण को अपने टीम में रखूंगा। कल्याण का दोस्तों जो बैटिंग पोजीशन है वो 5th round है और सभी बैट्समैन से दोस्तों ये थोड़ा सा ऊपर आते करने और दोस्तों एक अच्छे फील्डर भी है, तो आप इनको दोस्तों टीम में ट्राई कर सकते हो, ठीक ना। यदि दोस्तों आप सेफ जाना चाहते हो तो आप क्या करना, ऊपर से जिनका भी दोस्तों हाई सिलेक्शन है आप उन्हें टीम में रख लेना। ये दोस्तों हो गया सेफ तरीका। मैंने दोस्तों जो ऑप्शन बताया ए कुमार और बी कल्याण, ये दोस्तों थोड़ा सा रिक्सी हो गया, ठीक ना। और ये भी दोस्तों आपको ध्यान रखना है ए कुमार खेलेंगे कि नहीं, नहीं खेलें तो दोस्तों कोई बात नहीं, इनके जगह आप ऊपर से एम पंचाल को टीम में रख लीजिएगा, ठीक ना। चलिए आइए बात करते हैं दोस्तों हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन से। तो ऑलराउंडर सेक्शन से सबसे पहले तो दोस्तों आप क्या करो, ए प्रजापति और ए सिंह, आप दोस्तों सभी कॉम्बिनेशन में ये दोनों को फिक्स कर लीजिए। स्मॉल लीग खेल रहे हैं तब भी, ग्रैंड लीग खेल रहे हैं दोस्तों तब भी बहुत ही तगड़ा खिलाड़ी है ए प्रजापति। तो दोस्तों आपको बैटिंग से ओपनिंग करने आएंगे और साथ ही साथ 2 ओवर कंप्लीट बॉलिंग करेंगे। एस सिंह का बात करें तो दोस्तों एस सिंह आपको बैटिंग से बहुत ज़्यादा पॉइंट नहीं देंगे, लेकिन दोस्तों एक बहुत ही अच्छा डेथ बॉलर है जो दोस्तों 2 ओवर कंप्लीट बॉलिंग करता है। अभी तक 2 मैच इन्होंने खेला है, दोनों मैच में 2-2 ओवर कंप्लीट बॉलिंग किया और दोस्तों आपको 2 विकेट प्रोवाइड किए। तो दोस्तों एक बहुत ही अच्छे चॉइस है, टीम में जरूर ट्राई करना। अब दोस्तों नीचे आइए तो दोस्तों एम पटेल को आपको ट्राई नहीं करना है स्मॉल लीग में। जीएल में आप रिस्क लेना चाहते हो तो दोस्तों आप ट्राई कर सकते हो। सिलेक्शन परसेंटेज भले इनका दोस्तों 49 है, लेकिन दोस्तों रिकॉर्ड और स्टैट्स कुछ खास नहीं है, तो इसलिए मैं बोल रहा था ग्रैंड लीग में एक कॉम्बिनेशन में ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज दोस्तों आप इन्हें ड्रॉप कर देना, ठीक ना। चलिए नीचे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा भी प्रसाद का। भी प्रसाद दोस्तों एक बहुत ही सुपर्ब खिलाड़ी है, लेकिन टीम दोस्तों अभी तक इन्हें खिलाई नहीं है और मेरे को दोस्तों सच बोलूँ तो मेरे को नहीं मालूम क्यों इन्हें नहीं खिलाया जा रहा है। AUM का दोस्तों जो हालत है अपनी परफॉर्मेंस दोस्तों टूर्नामेंट में बहुत ज़्यादा बदतर है, लेकिन तब भी दोस्तों टीम अपने सबसे बेस्ट प्लेयर को नहीं खिला रही है। तो ध्यान रखिएगा इस प्लेयर पे दोस्तों, यदि ये खेलेंगे तो आपको इन्हें दोस्तों स्मॉल लीग हो या दोस्तों ग्रैंड लीग हो, सभी में आप दोस्तों ट्राई कर सकते हो। आप इनका रिकॉर्ड देखो, अभी तक 35 T10 match दोस्तों ये खेल चुके हैं, उसमें दोस्तों 851 रन स्कोर किए और 22 विकेट दोस्तों आपको प्रोवाइड कर चुके हैं। तो ध्यान रखिएगा रिकॉर्ड बहुत ही सुपर्ब है, खिलाड़ी भी दोस्तों बहुत ही सुपर्ब है। खेलेगा तो दोस्तों आपको 1 2 3 में बैटिंग करने आएंगे और 2 ओवर कंप्लीट बॉलिंग करेंगे, 1 ओवर पावर प्ले में, 1 ओवर डेथ में। लास्ट ईयर दोस्तों इन्होंने बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किया था AUM के लिए, तो ध्यान रखिएगा इस प्लेयर पे, ठीक ना। टीम दोस्तों कभी भी खिला सकती है। नीचे दोस्तों आपको ऑप्शन जितना भी है ना दोस्तों सभी एवरेज प्लेयर है। सी जैन जो दोस्तों आपको कभी 1 ओवर बॉलिंग करेंगे, कभी दोस्तों 2 ओवर बॉलिंग करेंगे। विकेट टेकर दोस्तों मैं बॉलर नहीं मानता हूं, क्योंकि दोस्तों उनका मैंने बॉलिंग देखा है, उतना ज़्यादा दोस्तों बॉलिंग में स्पीड नहीं है और दोस्तों यर्कर बहुत ही कम डालते हैं, तो that's why सी जैन को ट्राई करना हो सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग में करना, और वो भी तब करना जब दोस्तों AUM की टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है। सेम दोस्तों आपको एस जिंदर के भी साथ करना है, यदि दोस्तों AUM की टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज दोस्तों ड्रॉप कर देना। एन नागी दोस्तों एक मेरे को कल तगड़ा बैट्समैन लगा दोस्तों, इनका जो रिकॉर्ड है लास्ट ईयर का भी काफ़ी अच्छा, और दोस्तों कल के भी मैच में दोस्तों इन्होंने फर्स्ट मैच में स्पेशली बहुत ही अच्छा बैटिंग किया था। सेकेंड मैच में दोस्तों इन्होंने उतना अच्छा बैटिंग नहीं किया था, लेकिन ध्यान रखना दोस्तों इस प्लेयर पे आप रिस्क लेना चाहते हो तो दोस्तों आप इन्हें स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो, एक दोस्तों अच्छा खिलाड़ी है। नीचे दोस्तों एक और आपको ऑप्शन मिलेगा कोहेड। देखो कोहेड का दोस्तों जो रिकॉर्ड है ना, मेरे को दोस्तों इनका बैटिंग का रिकॉर्ड मिला है, बॉलिंग दोस्तों ये बहुत ज़्यादा नहीं करते हैं, लेकिन दोस्तों इस टूर्नामेंट में बैटिंग नहीं की है इन्होंने। दोस्तों जो लास्ट मैच खेला है BL की टीम, उसमें दोस्तों इन्होंने 2 ओवर कंप्लीट बॉलिंग की और आपको 1 विकेट प्रोवाइड किए हैं। तो दोस्तों एक बहुत ही तगड़ा ऑप्शन है, इस दोनों प्लेयर पे दोस्तों ध्यान रखिएगा।
दोनों प्लेयर को दोस्तों आप एक टीम में कभी भी मत ट्राई करना, आप रोटेट करना, किसी कॉम्बिनेशन में एन नेगी, किसी कॉम्बिनेशन में के होल्ड को, ठीक ना। चलिए अब बात कर ले दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से। तो बॉलिंग सेक्शन से सबसे फर्स्ट ऑप्शन रहेंगे आपके लिए जे पटेल, एक दोस्तों तगड़ा फास्ट बॉलर जो दोस्तों आपको 10 से 15 रन बैटिंग से भी स्कोर कर देगा। ओपनिंग एक ओवर करेंगे और एक ओवर दोस्तों ये डेथ में करते हैं। सेकेंड ऑप्शन दोस्तों आपको नीचे मिलेगा एक कुंड वाला, दोस्तों बहुत ही अच्छा दोस्तों स्पिन बॉलर है। एटलीस्ट दोस्तों एक स्पिनर को आप ट्राई कर सकते हो। हाँ मुझे मालूम है दोस्तों ये जो पिच है वो पेस बॉलर को बहुत ज़्यादा हेल्प करती है, लेकिन आप दोस्तों एक कॉम्बिनेशन में एक कुंड वाला को ट्राई कर सकते हो। विकेट टू विकेट बॉल डालते हैं और दोस्तों मैक्सिमम टाइम ये बोल्ड ही करते हैं बैट्समैन को, तो ध्यान रखिएगा बोल्ड से दोस्तों आपको फैंटेसी में एक्स्ट्रा पॉइंट भी मिलता है, तो एक बहुत ही अच्छा दोस्तों आपके पास ये ऑप्शन है। फिर नीचे आइएगा दोस्तों तो एक और आपको तगड़ा खिलाड़ी मिलेगा भी नागे। अभी तक दोस्तों टीम इन्हें नहीं खिलाई है, लेकिन इस प्लेयर पे दोस्तों फोकस जरूर रखना। एक दोस्तों बहुत ही अच्छा बॉलर है, रिकॉर्ड भी दोस्तों इनका लाजवाब है। अभी तक 2 मैच इन्होंने खेला है, 29 रन बैटिंग से स्कोर किया और 2 मैच में 2 विकेट आपको प्रोवाइड किया और कंप्लीट 4 ओवर बॉलिंग की है। तो दोस्तों ये खेलेंगे तो ध्यान रखिएगा 2 ओवर कंप्लीट बॉलिंग करेंगे और बैटिंग पोजीशन दोस्तों हमेशा इनका 4th round number आता है, तो ध्यान रखिएगा एक दोस्तों डिफरेंशियल ऑप्शन आपके लिए इस मैच में जरूर बनेंगे। आप इन्हें कैसे ट्राई कर सकते हो, तो आप क्या करना, एक कुंटाला को ड्रॉप करके भी नागी को ट्राई कर लेना, ठीक ना। नीचे आइए दोस्तों तो आपको ऑप्शन मिलेगा एस सिंह। एस सिंह को दोस्तों मैं चाहूँगा आप सिर्फ और सिर्फ जीएल में ही ट्राई करना। स्मॉल लीग में दोस्तों थोड़ा सा रिक्सी रहेंगे क्योंकि दोस्तों इनका जो मैंने बॉलिंग देखा है मुझे दोस्तों उतना ज़्यादा सुपर्ब नहीं लगा है। तो ग्रैंड लीग में मिनी जीएल में दोस्तों आप ट्राई कर लेना, स्मॉल लीग में दोस्तों रहने दो। नीचे दोस्तों इनसे बेटर आपको ऑप्शन मिलेगा, आपको ट्राई ही करना हो ना तो दोस्तों आप डी नेगी को ट्राई कर लेना। डी नेगी दोस्तों एक अच्छे बॉलर है जो दोस्तों अच्छे, इनके पास बाउंस भी है, स्पीड भी अच्छा है, तो ये दोस्तों आपके लिए एक डिफरेंशियल ऑप्शन इस मैच में जरूर रहेंगे। तो आपको रिस्क लेना हो तो दोस्तों आप डी नेगी के साथ जा सकते हो क्योंकि मात्र 9% जनता ने इन्हें टीम में रखा है। नीचे से दोस्तों एस डोभाल जो दोस्तों आपके स्मॉल लीग टीम में और ग्रैंड लीग टीम में दोनों में होने चाहिए। एक दोस्तों अच्छा और विकेट टेकर बॉलर है जो दोस्तों आपको बैटिंग से भी स्कोर कर देगा। अभी तो दोस्तों इनका क्या है, मैंने चेक किया bbl का जो लास्ट 2 मैच हुआ है उसमें दोस्तों इन्होंने बैटिंग नहीं किया है, लेकिन लास्ट ईयर दोस्तों bbl की टीम सेम यही कर रही थी। स्टार्टिंग के 3 से 4 मैच में दोस्तों इनका मैंने स्कोर कार्ड में देखा है बैटिंग पोजीशन 6 नंबर था। उसके बाद दोस्तों लास्ट 4 मैच में इनका दोस्तों जो बैटिंग पोजीशन था वो दोस्तों ओपनिंग आ गए थे। तो इस प्लेयर पे फोकस जरूर रखना। एक तो दोस्तों 2 ओवर कंप्लीट बॉलिंग करता है और साथ ही साथ आपको बैटिंग से भी पॉइंट दे सकता है। ए मलिक को तो दोस्तों हटाना ही नहीं है किसी भी कॉम्बिनेशन से, ओपनिंग कर रहा है, 2 ओवर कंप्लीट बॉलिंग कर रहे हैं और दोस्तों बहुत ही शानदार फॉर्म में चल रहे हैं बॉलिंग से साथ ही साथ दोस्तों बैटिंग से। तो इन्हें दोस्तों टीम से ड्रॉप मत करना और साथ ही साथ कैप्टन बीसी के भी दोस्तों आज के मैच में आपके लिए बहुत ही अच्छे ऑप्शन रहेंगे। चलिए दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं इस मैच में कैप्टन बीसी किसे कर सकते हैं। तो चलो मैं आपको स्टार्टिंग से बताता हूँ।
जे मेहतानी दोस्तों स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में आप इन्हें कैप्टन बीसी कर सकते हो। मुझसे पूछो तो दोस्तों आप स्मॉल लीग में बीसी करना, ग्रैंड लीग में कैप्टन करना। टी शाह दोस्तों बस टीम में रखना, कैप्टन बीसी के लिए मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। जे सिंह को भी दोस्तों बस टीम में रखना, आप बैटिंग सेक्शन से दोस्तों किसी को भी कैप्टन बीसी मत करना। आ जाइए दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में, ए प्रजात आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। एस सिंह को बस जीएल में ट्राई करना, ठीक ना। प्रजापति को आप स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में कर सकते हो captain vice captain. Bowling section से एम अली आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगे, स्मॉल लीग में कैप्टन और दोस्तों ग्रैंड लीग में भी कैप्टन के लिए। जे पटेल को दोस्तों मैं रिकमेंड करूंगा, सिर्फ और सिर्फ आपको ट्राई करना हो तो दोस्तों आप ग्रैंड लीग में बीसी करके ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज दोस्तों बस टीम में रखना, ठीक ना। नीचे दोस्तों उतना खास ऑप्शन नहीं है। एस टोबाल दोस्तों यदि टॉप ऑर्डर में आ गए बैटिंग करने तो दोस्तों स्मॉल लीग में भी आप इन्हें कैप्टन बीसी कर सकते हो, लेकिन इनका पोजीशन दोस्तों मैं फाइनल आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, ठीक ना। अभी के लिए दोस्तों मैं ए प्रजापति कैप्टन रहेंगे और वाइस कैप्टन दोस्तों मैं एम अली के साथ जा रहा हूँ। अभी के लिए दोस्तों ये मेरा फाइनल टीम है। टॉस के बाद दोस्तों इस टीम में मैं कोई भी चेंजेस करूंगा यदि दोस्तों कोई प्लेयर नहीं खेलता है, और साथ ही साथ जो मैंने अभी आपको ट्रम्प कार्ड प्लेयर बताया जैसे भी प्रसाद ये सब दोस्तों खेलते हैं, तो मेरा जो कॉम्बिनेशन होगा मैं फिर से दोस्तों आपको अपडेट करके प्रोवाइड कर दूंगा टेलीग्राम पे। आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लिए होंगे, नहीं किए दोस्तों कोई बात नहीं, कर लेना, ठीक ना। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए, जो भी मैं फाइनल कॉम्बिनेशन प्रोवाइड करूँ, चाहे दोस्तों मैच नंबर 1 और साथ ही साथ दोस्तों सेम टीम का मैच नंबर 2 भी है, तो दोस्तों दोनों मैच से रिलेटेड आपको फाइनल टीम यही आने वाला है, तो ज्वाइन करके रखना और जो भी मैं टीम प्रोवाइड करूँ उसी के साथ दोस्तों कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना और विन करना। और साथ ही साथ दोस्तों अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिसे दोस्तों आने वाले D10 के मैच का वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिल जाएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों आप सभी से नेक्स्ट D10 के वीडियो में। Take care, bye bye.